Hi guys, welcome back to Amplifier Connection. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे भाई जो बोर्ड होते हैं अपने, कोई भी बोर्ड है या एम्पलीफायर है तो उसको घर पे आप किस तरीके से रेडी कर सकते हो। और कई बंदे पूछते हैं कि सर आप मटेरियल कहाँ से लेते हो या फिर जो बोर्ड हैं आप बने बनाए लेके आते हो मार्केट से। तो हमारी खुद की मैन्युफैक्चरिंग है भाई, हम किसी से नहीं खरीदते बोर्ड, ठीक है, हम बनाते हैं और अपने ही सेल करते हैं। पहले शुरुआती दौर था तब हम लेते थे कहीं से, ठीक है, और तब सेल करते थे। अब हमारा खुद का है तो खुद ही बनाते हैं। तो इसमें सबसे पहले क्या होता है गाइज कि जो सर्किट होता है, पहले सर्किट रेडी किया जाता है कि हमें कितनी वोट का बोर्ड या कितनी वोट का एम्पलीफायर रेडी करना है। सर्किट जो हैं वो नेट पे काफ़ी सारे सर्किट होते हैं, लेकिन उनमें से लगभग लगभग नब्बे परसेंट जो सर्किट होते हैं वो फेक होते हैं, उनमें कुछ न कुछ दिक्कतें होती हैं, तो उनको थोड़ा सा सुधारा जाता है, ठीक है। उसके बाद उनको सुधारने के बाद फिर उनकी जो पीसीबी है, पीसीबी बनाई जाती है। यहाँ पे देख सकते हो आप जो पीसीबी की क्वालिटी कैसी है। तो ये भी चीज़ें काफ़ी होती हैं कि पीसीबी में भी काफ़ी क्वालिटी होती है कि आपको कौन सी क्वालिटी की पीसीबी चाहिए। पीसीबी बनने के बाद फिर जो ये इसके अंदर मटेरियल लगा हुआ है, रेजिस्टेंस हो गया, ट्रांजिस्टर हो गए, कैपेसिटर हो गए, तो ये सेलेक्ट करने होते कि आपको ब्रांडेड चाहिए होते हैं या लोकल चाहिए होते हैं। तो उसके बाद जैसे हम इसके अंदर विषय के यूज करते हैं फिलिप्स के, और ट्रांजिस्टर जो रहते हैं वो होते हैं तोशिबा के, और कैपेसिटर जो होते हैं छोटे वाले कैल्ट्रॉन होते हैं या फिर विषय के ही होते हैं, और जो बड़े वाले होते हैं वो लगभग जुंजल के रहते हैं अपने, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अगर मान लो आप एक एक बोर्ड यूज कर बनाना चाह रहे हो घर पे, तो उसका कुछ अलग ही तरीका है। उसके लिए फिर जो आपको ये मटेरियल मिलेगा, ये जो आप मार्केट से लोगे, लाजपत राय मार्केट सबसे बड़ी मार्केट है दिल्ली के अंदर इलेक्ट्रॉनिक सामान की लगभग, ठीक है। तो वहाँ से ये मटेरियल लोगे, अगर एक एक दो दो पीस लोगे तो आपको ये जो बोर्ड हैं ये काफ़ी महंगे पड़ेंगे, मार्केट रेट से तो काफ़ी महंगे ही पड़ेंगे। अगर वैसे आपको DIY का शौक़ है तो आप भले ही ख़रीद सकते हैं DIY करने के लिए, ठीक है। बाकी जो पीसीबी बनाओगे हाथ से तो उसमें भी काफ़ी झंझट रहता है, आपको हाइड्रोजन वगैरह चाहिएगी और जो तेज़ाब होता है वो भी चाहिएगा, और फिर कॉपर क्लैड हो गया, फिर जैसे प्रिंट निकलवा के लेके आने, और ये भी नहीं पता होता कि जो आप सर्किट आपने देखा है या पीडीएफ जो आपने देखी है वो टेस्टेड है या नहीं है, सही से वर्क करेगी या नहीं करेगी। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। शुरुआत में आप लोगों ने देखा होगा, अगर मेरी शुरुआती वीडियो देखी होंगी तो जितने भी बोर्ड थे सारे हैंडमेड, यानी कि हैंडमेड जो पीसीबी होती थी उन्हीं में हम बनाते थे, तो उसमें टाइम भी काफ़ी सारा ख़राब हो जाता था, ठीक है। तो अभी जो पीसीबी रहती हैं वो सारी मशीनों द्वारा बनाई गई हुई होती हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये देख लो, ये कंपोनेंट फिल करके मैंने इसके अंदर ये रखा हुआ है, इसकी कटिंग वटिंग अभी बचती है, ठीक है। तो ये देख लो इधर।
तो ये प्रोसेस रहती है गाइज एक कंप्लीट बोर्ड की। तो कंप्लीट बोर्ड बनने के बाद फिर अपना रहता है Amplifier बनाना। तो उसके लिए फिर आपको डिसाइड करना होता है बोर्ड बनने के बाद कि भाई इसमें ट्रांसफार्मर कौन सा लगेगा, कैबिनेट कौन सी लगेगी, और इसके अंदर जो पोटेंशियोमीटर होते हैं वो कौन से यूज़ करने हैं। उसके बाद फिर रह गया अपना प्रीएम्प कौन सा यूज़ करना है, हाँ, और ट्रांसफार्मर कितनी वोल्ट का यूज़ करना, कॉपर यूज़ करना है या एल्यूमिनियम यूज़ करना है। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। उसके बाद फिर जैसे ब्लूटूथ मॉड्यूल हो गया, ब्लूटूथ कौन सा यूज़ करना है, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं। फिर इसके अंदर Amplifier में ऑप्शन क्या क्या देने हैं, बैटरी वाला देना है ऑप्शन या नहीं देना है, और फिर जैसे माइक हो गया, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मतलब झंझट होता है पूरा, ठीक है। और हम जो बनाते हैं वो कस्टमर के अकॉर्डिंग बनाते हैं कि भाई कस्टमर को Amplifier में क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती है गाइज़। तो समझ में आया होगा आपके कि किस तरीके से क्या होता है। तो ठोको लाइक वीडियो को, और जो नए बंदे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।